नमस्कार मैं हूँ वसीम अक्रम और आप इस वक्त देख रहे हैं मेरे साथ CIV इंडिया नूस तो चलिए शुरू करते हैं खबरों का सिल्सिला CIV इंडिया नूस के सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबादर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें कबरवाराज जिले के थाना अंतरगत मोधीबूर से है जहां पर परवानी गौडी गाउं की ग्रामिडों ने कोड़ेदार के मनवाने से तरस्तो कर मिंगुरूर की बड़ी बाजार में खत्री तुकर परदशन किये परवानी गौडी खास गाउं के कोड़ेदार हमेशा शराद के नश्यों में तुत रहता है तता हम लोगों से अबद़ता करता है इसके अलावा कोड़ेदार खाधियान वित्रड के नाम पर तीन किलो मीटर दूर अपनी दुकान पर बुलाकर मशीन पर हम सब से अंगुठा लगवा लेता है लेकिन खाद्यान बाद में उबितित करने की बात कहें कर हमें दोबारा आने को बोलता है इस तरह हम सब ग्रामीडों को बारब दा दिन फ्रेमी के दूर पैदर चलकर खाद्यान लेने जाना पड़ता है इस बार में रक्षबंदर और बक्रीद जैसे परव पर हमारी उप्रिक्षा करते हुए कोटेदार एमें गल्ला नहीं दिया ग्रामीडों ने एज़्डियों में पुरुवा को पत्र लिखकर परवानी गोडी खास गव से कोटा हटा अंध्यतर किसी और दुब्रान से खादार विधर करवाने की माँ की है इस संदर में उप्र जिलादकारी में पुरुवा से बात करने का प्रयास किया गया लेकिन उनसे संपर्ख नहीं हो सबाए परवानी गोडी निवासी राजूर रूही धरी राम रामदेव कल्डू रामब्रिक्ष इंत्यादी लोगों ने कहा कि जल्द ही यदि हमारी सरकारी गल्ले की दुकान हटा कर कहीं और अटैच्ट नहीं कि गई तो हम सब ग्रामिल जुलतकर लिए पर धरना परदर्शन को अच्छाइब वाधा दो हों कि अच्छाइब आधा रकार से आपके क्या मांगे शिकायत में आपके क्या मांगिया लागो सवागे अचाहिये अच्छाइब पर्वानिकोड़े में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते हैं